chemistry का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं, जिसका नाम है ऑक्सीडेशन नंबर। तो ऑक्सीडेशन नंबर क्या है? It is the charge. ये एक तरह का चार्ज है, तो ये चार्ज पॉजिटिव भी हो सकता है और ये चार्ज नेगेटिव भी हो सकता है, जो किसी एटम के ऊपर होगा और ये चार्ज पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा वो डिपेंड करेगा उस एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर। ठीक है, इसे एक एग्जांपल से समझते हैं, देखिए ज़रा। तो जैसे मान लीजिए मेरे पास एक कंपाउंड है ए बी, ठीक है, बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है किससे? ए से। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता है जो इलेक्ट्रॉन्स इन्होंने शेयर कर रखे हैं उनको अपनी ओर खींचने की टेंडेंसी। मान लीजिए बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है ए से, तो क्या होगा, जो बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो शिफ्ट हो जाएगा किसकी तरफ? बी की तरफ। तो बी पर चार्ज आ जाएगा डेल्टा नेगेटिव, जिसकी तरफ इलेक्ट्रॉन जाएँगे उस पर नेगेटिव चार्ज आता है, और जहाँ से इलेक्ट्रॉन जाएँगे उस पर चार्ज आ जाएगा पॉजिटिव। ठीक है, तो ए पर चार्ज आ जाएगा डेल्टा पॉजिटिव। तो अब अगर इस बॉन्ड को तोड़ा जाएगा, ठीक है, ए बी को तोड़ा जाएगा, तो ए तो किस फॉर्म में निकलेगा? ए पॉजिटिव की फॉर्म में, और बी किस फॉर्म में निकलेगा? बी नेगेटिव की फॉर्म में। ठीक है, तो जो ये इनके ऊपर चार्ज आया है बॉन्ड तोड़ने के बाद, इसी चार्ज को हम बोलेंगे ऑक्सीडेशन नंबर। ठीक है, अब जैसे आपके आयनिक कंपाउंड्स हैं, आयनिक कंपाउंड में आपको पता है आयंस होते हैं, और जो इनके ऊपर चार्ज होगा वही क्या बताएगा, उस एटम का ऑक्सीडेशन नंबर। ठीक है, या फिर आप कह सकते हो आयनिक कंपाउंड में जो भी कैटायन और एनायन के ऊपर जो भी चार्ज है वो क्या होगा, उसका ऑक्सीडेशन नंबर। जैसे सोडियम क्लोराइड है, सोडियम का ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, प्लस वन, और जो क्लोरीन है उसका कितना है, माइनस वन। तो यहाँ पर आपको ये बात मैं बता दूँ, यदि आप किसी एटम का या किसी आपके एलिमेंट का ऑक्सीडेशन नंबर बताते हो तो साथ में आपको चार्ज भी बताना पड़ेगा। उसी तरह से अगर आपका कोई कोवलेंट मॉलिक्यूल है, देखिए यहाँ पर मैंने एग्जांपल ले रखा है, जैसे एफ टू ओ या फिर एच टू ओ। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है फ्लोरीन की सबसे ज़्यादा है, फिर ऑक्सीजन की है, और फिर किसकी है, हाइड्रोजन की। तो यहाँ पहले वाला एग्जाम्पल देखिए, इसमें ऑक्सीजन अटैच्ड है किससे, फ्लोरीन से, बाई कोवलेंट बॉन्ड। आप सभी को पता है कि जो फ्लोरीन है वो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। तो क्या होगा कि जो इलेक्ट्रॉन पेयर है बॉन्ड, बॉन्डिंग, बॉन्डिंग वाला, वो किसकी तरफ शिफ्ट हो जाएगा, फ्लोरीन की तरफ।
ठीक है, फ्लोरीन की तरफ इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होगा तो फ्लोरीन पे चार्ज आ जाएगा नेगेटिव। ओके, तो अगर फ्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज है, दो फ्लोरीन पे टू नेगेटिव है, तो ऑक्सीजन पे कितना आ जाएगा आपका टू पॉजिटिव। ठीक है, तो यहाँ पर जो ये चार्ज है जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस के कारण आया है, इसी को हम क्या बोलेंगे, oxidation नंबर। अगर मैं वाटर की बात करूं, वाटर में देखिए ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। अब पहले वाले से केस उल्टा हो जाएगा। अब जो इलेक्ट्रॉन पेयर हैं वो किसकी तरफ शिफ्ट हो जाएंगे, ऑक्सीजन की तरफ। ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन्स हाइड्रोजन के ऑक्सीजन की तरफ शिफ्ट हो गए तो ऑक्सीजन पर चार्ज आ गया टू नेगेटिव, और एक एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का ऑक्सीजन की तरफ गया तो हाइड्रोजन पे चार्ज आ जाएगा आपका पॉजिटिव वन। तो ये कंसेप्ट आप अच्छी तरह समझ लें।